सो Camera test करने वाले हैं OnePlus 11 को, और ये जो फोन है वो बहुत ही ज्यादा यहाँ पर महंगा के साथ आता है, यहाँ पर साठ हजार पैंसठ हजार के करीब आता है। तो इस हिसाब से हम कैमरा भी टेस्ट करेंगे। और इसमें इंटरेस्टिंग चीज आपको बताना चाहेंगे कि जब आप टेलीफोटो लेंस पर आप स्विच करते हैं तो वहां पर आपको यहाँ पर थोड़ा सा बग देखने को मिलेगा। बग क्या, थोड़ी सी यहाँ पर दिक्कत है, ये चीज OnePlus की तरफ से फिक्स किया जा सकता था। यहाँ पर यह है कि जब आप टेलीफोटो लेंस पर आप स्विच करते हैं, जैसे अगर फोटोज ले रहे हैं और अगर आप टेलीफोटो लेंस पर स्विच करते हैं तो वहां पर जो कैमरा है वो टेलीफोटो लेंस का ही कैमरा यूज होता है, जो 32 मेगापिक्सल का यूज है। तो यहाँ पर फोटोज वगैरह में तो ठीक है, यहाँ पर अगर आप क्रॉप कर रहे हैं या फिर टू एक्स ऑप्टिकल जूम कर रहे हैं तो टेलीफोटो लेंस होता है। और यही चीज अगर हम वीडियोस में देखें तो वीडियो में जब आप टू एक्स जूम करते हैं तो वहां पर टेलीफोटो लेंस यूज नहीं होता है, वहां पर यूज होता है मेन कैमरा। तो ये चीज इसके अंदर देखने को मिला। तो यानी आप वीडियोज लेंगे तो वहां पर क्रॉप वीडियो मिलेगा, आपको टेलीफोटो लेंस से वीडियो देखने को नहीं मिलेगा। आप फोटो सिर्फ टेलीफोटो लेंस से ले सकते हैं। तो अगर हम इसकी फोटोज की बात करें तो फोटोज तो बहुत ही अच्छा देखने को मिलता है, जो मेन कैमरे से 50 मेगापिक्सल के, तो फोटोज वगैरह डायनेमिक रेंज, कलर वगैरह, फेस का जो यहाँ पर कलर है वो सब चीज, स्किन टोन सब कुछ आपको ठीक देखने को मिलेगा। लेकिन आप थोड़ी सी यहाँ पर कलर जो है वो इनहेंस होकर मिलता है, तो सेचुरेशन थोड़ा सा बढ़ा हुआ है। तो यहाँ पर कोशिश करता है कि नेचुरल फोटो ले, लेकिन थोड़ा सा सेचुरेशन भी आपको इसके अंदर देखने को मिलेगा। तो ये सारी चीज है, तो आप मेन कैमरे से फोटोज तो ठीक निकाल पाएंगे, लेकिन इससे इंटरेस्टिंग चीज है इसके टेलीफोटो लेंस के अंदर। जैसे आप 32 मेगापिक्सल से जब फोटो लेंगे तो वहां पर क्या होता है, जो फोटोज है वो जूम हो जाता है, और जूम जो ऑप्टिकल होता है तो क्वालिटी वगैरह वैसे डैमेज नहीं मिलेगा, लेकिन आप थोड़ा सा जूम कीजिएगा तो थोड़ी सी नॉइज देखने को मिलेगी। डे लाइट में आपको नहीं मिलेगा, लेकिन अगर आप नाइट में टेलीफोटो लेंस ले रहे हैं तो बिल्कुल वहां पर फोटो अच्छे नहीं निकल के आते हैं। तो यहाँ पर अगर हम ब्लर की बात करें, जैसे पोर्ट्रेट में अगर टेलीफोटो लेंस लेते हैं तो यहाँ पर एज डिटेक्टिंग की बात करें तो यहाँ पर आपको एज डिटेक्ट बहुत ही अच्छे से करता है, चश्मा वगैरह का भी यहाँ पर डिटेक्ट करता है, यहाँ पर कोई भी ब्लर वगैरह ऐसा नहीं करता है। और इंटरेस्टिंग ये भी चीज है कि जो इसके बोके इफेक्ट है, जो इसका ब्लर है वो एक नेचुरल ब्लर देता है। ऐसा नहीं लगता है कि मतलब सब्जेक्ट के करीब है या फिर ब्लर ऐसा किया है जैसे कि आपको सब्जेक्ट में थोड़ा सा मिक्स मैचिंग कर दिया है, ये चीज इसके अंदर देखने को नहीं मिलता है। तो जो ब्लर करता है वो भी एक अच्छा मिलता है। तो अगर आप फोटोग्राफी के लिए फोन लेते हैं तो आपको यहाँ पर टू एक्स ऑप्टिकल जूम का फोटो बहुत ही अच्छा देखने को मिलेगा। सो अब यहाँ से हम बढ़ते हैं अल्ट्रा वाइड के ऊपर। तो अल्ट्रा वाइड से अगर आप फोटो लेते हैं तो यहाँ पर आपको जैसे मेन कैमरे में फोटोज मिलता था, थोड़े से यहाँ पर कलर इनहेंस वही आपको देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पर थोड़ी सी आपको नॉइज बढ़ जाती है और डिटेलिंग में कमी हो जाती है। ताकि दो मेगापिक्सल का फर्क है, मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का और अल्ट्रा वाइड 48 मेगापिक्सल का है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा आपको ऑप्टिमाइज में कमी होती है, जिससे नॉइज यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। सो यहाँ पर फोटोज के हिसाब से बात करें तो फोटो टेलीफोटो लेंस के लिए बहुत ही अच्छा है।
तो ये वीडियो शूट हो रही है फोर के थर्टी एफ के साथ, तो आपको क्वालिटी का अंदाज़ा हो जाएगा। जस्ट मेरे सन सा, सामने है तो इससे आपको क्वालिटी पता चल जाएगा। तो जस्ट अभी आपको नॉइस कंसोलेशन का भी अंदाज़ा हो जाएगा। और यहाँ पर हम डायनेमिक रेंज का हम करें तो यहाँ पर देख सकते हैं सूरज जस्ट मेरे साथ पीछे है, मेरे बैक में सनलाइट आ रही है, तो यहाँ से आपको डायनेमिक रेंज भी पता चल जाएगा कि किस तरीके से यहाँ पर मैनेज करता है। फोर के रेजुलेशन का आपको अंदाज़ा हो जाएगा किस तरीके का क्वालिटी यहाँ पर देता है। सो
इसके मेन कैमरे से वीडियो रेजोल्यूशन की बात करें तो यहाँ पर आप 8K 24 FPS के साथ वीडियो शूट कर सकते हैं। तो जो इससे का रेजोल्यूशन है वो बहुत ही हाई रेजोल्यूशन दिया गया है, तो आप 8K में भी वीडियो शूट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर नॉर्मली 4K का होता है तो 4K 60 FPS का ऑप्शन मिलता है। तो आप बैक कैमरे से अच्छे खासे यहाँ पर वीडियोग्राफी कर सकते हैं। और स्टेबलाइजेशन की बात करें तो स्मूथ स्टेबलाइजेशन मिलता है, कोई भी दिक्कत नहीं है। हाँ, थोड़ा सा आप रनिंग करते हैं तो उसमें थोड़ा सा हिलता है फोन, तो ज्यादा आपको यहाँ पर स्टेबलाइजेशन का कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलेगा। और वही अल्ट्रा वाइड की बात करें तो अल्ट्रा वाइड में भी थोड़ा सा डिटेलिंग में कमी आता है और कलर थोड़ा सा इनहेंस होता है, तो ये चीज अल्ट्रा वाइड देखने को मिलेगा। लेकिन वीडियो आपको बैक कैमरे से बहुत ही अच्छा मिलेगा। वही आप जब टेलीफोटो लेंस पर स्विच करते हैं तो आपको मेन कैमरा वहां पर यूज होता है, आपका यहाँ पर टेलीफोटो लेंस नहीं यूज होता है। इस चीज का जरूर ध्यान दें। अब हम बात करते हैं फ्रंट कैमरे की।
सो ये जो वीडियो शूट हो रही है उसकी ten eighty P thirty F P S के साथ वीडियो शूट हो रही है, तो इससे आपको यहाँ पर क्वालिटी का अंदाज़ा लग जाएगा, क्योंकि यहाँ पर फोर के का सपोर्ट नहीं मिलता है। सो ये जस्ट मेरे अपोजिट है सनलाइट, तो इससे आपको डायनेमिक रेंज भी पता चल जाएगा कि किस तरीके से मैनेज करता है। और वॉइस इसी फ़ोन से रिकॉर्ड हो रही है, तो आपको नॉइस कंसोलेशन का भी अंदाज़ा हो जाएगा। और सो यहाँ पर देख सकते हैं जस्ट मेरे फेस पर यहाँ पर सनलाइट आ रही है, तो इससे आपको पूरे तरीके से अंदाज़ा हो ही जाएगा।
वीडियो रेजोल्यूशन है वो टेन एटी पे थर्टी एफपीएस के साथ। तो यहाँ पर OnePlus ने बहुत ही बड़ा गद्दारी किया है, क्योंकि इस प्राइस रेंज में साठ से पैंसठ हजार के बीच में आप फ्रंट कैमरे में सिर्फ टेन एटी पे थर्टी एफपीएस दे रहे हैं। ये कहाँ की इंसाफी है? क्योंकि अगर आप देखें तो तीस हजार के सेगमेंट में भी फोन ऐसे आ रहे हैं कि आपको फोर के रेजोल्यूशन का ऑप्शन मिलता है फ्रंट में। तो यहाँ पर थोड़ा सा कॉस्ट कटिंग किया है, तो यहाँ पर आपको टेन एटी मिलता है। और साथ में अगर इसकी हम डिटेल की बात करें तो ओवर शार्पनेस देखने को मिलता है। जब आप वीडियो शूट कर लेते हैं उसके बाद अगर थोड़ी सी जूम करते हैं तो फेस में जो डिटेलिंग है वो हद से ज्यादा दिखने लगती है। तो यहाँ पर थोड़ा सा बग है। और अगर हम फ्रंट कैमरे की बात करें तो हाईलाइट को अच्छे से मैनेज नहीं कर पाता है। सो यहाँ पर आपको सबसे फर्क दिखेगा फोटोज में, सेल्फी कैमरे में। तो अगर हम देखें तो जिस तरीके से सनलाइट यहाँ पर जस्ट आ रही है मेरे ऊपर, और अगर हम सेल्फी लेते हैं तो यहाँ पर आपको बहुत ही ज्यादा हाईलाइट हो जाता है। मेरा कपड़े का भी देख सकते हैं कलर जो है और चमक जो है बहुत ही ज्यादा हो गया है। फेस का भी आप देख सकते हैं किस तरीके से हाल है। और यही अगर हम एच डी आर में फोटो लेते हैं तो ये अच्छा हो जाता है, आपको लाइटिंग भी अच्छे से मैनेज कर लेता है और जो यहाँ पर कपड़े पर जो लाइट पड़ रही है वो भी अच्छे तरीके से मैनेज कर लेता है, यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं है। फ्रंट कैमरे की अगर हम बात करें तो फ्रंट कैमरे बिल्कुल इसके अंदर घटिया यूज किया है। ये फ्रंट कैमरा में वीडियो के लायक नहीं है, यूज करने लायक नहीं, यहाँ पर फोटोज के लिए है, क्योंकि साठ हजार के सेगमेंट में आप इस तरीके से आप फ्रंट कैमरा देंगे तो क्या यहाँ पर यूज करेगा इंसान। तो अगर फ्रंट कैमरे के हिसाब से देख रहे हैं तो बिल्कुल ये फोन परचेस लायक नहीं है। हाँ, अगर हम बैक कैमरे की बात करें तो इसके अंदर आपको अच्छा खासा सेटअप मिलता है, तीन कैमरा है, आपको टेलीफोटो लेंस भी मिलता है, आपको अल्ट्रा वाइड भी अच्छा खासा मिल जाता है और साथ में यहाँ पर मेन कैमरा भी मिलता है।
तो ये आपको अच्छे मिलते हैं। सो ये OnePlus का आपको Camera test वीडियो कैसी लगी है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और भी अगर क्वेश्चन होगा इससे तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हैं, वहां पर आपको रिप्लाई जरूर मिल जाएगी। तो वीडियो पसंद आएगी तो जरूर से कर दीजिएगा लाइक, एंड चैनल पर नए होंगे तो कर लीजिएगा सब्सक्राइब। मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।